इस्टाग्राम आप का किलियर कैचे या किलियर डाटा या किलियर इस्टोरेज कैसे करें इसके बारे में इस वीडियो में बटाने वाला हूँ कई बार जो है इस्टाग्राम अबलिकेशन उपेन नहीं होता है कोई technical error रहता है या कोई problem रहता है तो इसे में जो Instagram app का clear cache और clear data करना पड़ा है और इसके अलावा अगर आपके Instagram में जो है काफी आप use करेंटे Instagram तो आपके mobile का internet storage Instagram app की टरफ से ही काफी भर जाता है तो clear data करने से आपके mobile का internet storage काफी खाली हो जाएगा Instagram app का आप clear data करते है तो clear data या clear cache करने के लिए सिंपा सब को कायाना क्या है यह Instagram application इस पर type and hold करेंगे यहाँ पर Instagram application open हो चुका है तो हमें open नहीं करना है इस पर आप select करेंगे इस तरसे आप type and hold करेंगे इस पर एक option मिलेगा app info का यहाँ पर आप देख सकते है तो कुछ नहीं करना यहाँ पर app info के option पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यह page open होगा यहाँ पर storage and cache का एक option देखने को मिल जाएगा अगर आपके mobile में यहाँ पर storage and cache का option नहीं दे रहा है यहाँ पर type and hold करने पर इस्टाग्राम आप पर app info का option नहीं आ रहा है तो इसके लिए आपको करना कि आपके mobile में जो setting application है इससे आप open करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपके mobile में का option मिलेगा apps का इस पर आप click करेंगे आपके mobile में जितने भी application रहेंगे तभी देखने को मिल जाएगा तो सबसे उपर यहाँ पर Instagram application नहीं इस पर आप click करेंगे तो यह page open हो जाएगा यहाँ पर कुछने का ना storage and cache का option देखने को मिलेगा इस पर आप click करेंगे इस पर click करने के बाद यहाँ पर clear cache का option मिलेगा यहाँ पर आप clear cache करेंगे उसके बाद यहाँ पर clear storage या clear data के नाम से मिलेगा इस पर आप click करेंगे तो यहाँ पर एक message show करेगा इस पर मने अलग से वीडियों बनाएगे आप clear data करते हैं तो क्या-क्या डिलिट होता है इस्टाग्राम एप का तो आप clear यहाँ पर clear storage करेंगे clear data के लिए storage करने के बाद पीस से आप इस्टाग्राम अब्लिकेशन ओपिन करेंगे तो यहाँ पर ओपिन होने में थोड़ टाइम लग सकता है उसके बाद अपना ID यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे अगर पास्वर्ड सेवाट यहाँ पर लोगिन हो जाएगा जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इस्टे से आपने इस्टाग्राम आपका clear कहचे आप clear data या clear storage कर सकते हैं मिलते हैं फिर किसी नेस्ट वीडियो में